आप देख रहे 7TV GOR BANJARA, मैं हूं जाधव सीनू नायक। तेलंगाना में विकाराबाद जिला तांडूर मंडल में Bhukailas Jyothirlinga देवस्थान बहुत बड़ा मंदिर है। इस मंदिर में हर साल महाशिवरात्रि के दिन बहुत बड़ा मेला होगा। इस मेला में हर साल लाखों संख्या से भक्त लोग आके बारह लिंग और शिव जी का, शंकर भगवान का लिंग का दर्शन करके जा सकते हैं। तो देखिए, अब के साल लाखों संख्या में भक्त लोग, ऐसा बड़ा लाइन रहेगा क्यू, इस लाइन में खड़ा रह के भक्त लोग पूरे अंदर लिंग का दर्शन करने के लिए बहुत घंटों तक खड़ा रह के पूरे दर्शन लेते। तो इस मंदिर वासु पंवार, शंकर पंवार दोनों भाई, देखिए राम लक्ष्मण जैसा भाई है, उसी तरह ऑल इंडिया बंजारा सेवा संघ national president Shankar Pawar sir, Vasu Pawar sir दोनों मिलजुल कर इस मंदिर को, इतना बड़ा मंदिर को बंधे। तो देखिए, बहुत बढ़िया मंदिर, बहुत सुंदर मंदिर है तांडूर में। तो देखिए, हर साल महाशिवरात्रि के दिन आप जरूर जाके इस मंदिर में आप भी दर्शन ले सकते हैं। तो देखिए, शिवरात्रि के दिन, एकादशी के दिन लाखों संख्या में भक्त इस क्यू में, इस लाइन में खड़ा रह के पानी में से जाके अंदर लिंग का दर्शन करते हैं। तो देखिए, अंदर इधर उधर बहुत बड़े झाड़, पेड़ और पार्क सभी रहते हैं, सभी भगवान का मंदिर भी रहते हैं। तो देखिए, इधर शंकर भगवान का, शिव जी का बहुत बड़ा विग्रह दिख रहा है। तो देखिए, इस शंकर भगवान का बड़ा विग्रह 80 फीट का रहता है। पानी में से अंदर जाके अपन इस लिंग का दर्शन करना चाहिए। तो देखिए, पानी में से 12 लिंग रहते हैं। 12 लिंग दर्शन करने के बाद एक महालिंग रहता है। ये लिंग का दर्शन करके अपन आशीर्वाद लेना चाहिए। तो देखिए, ऑल इंडिया बंजारा सेवा संघ का national president Shankar Pawar sir इस मंदिर को बंद के लाखों संख्याओं को इधर दर्शन लेने के लिए इतना अच्छा इंतज़ाम करके रखा है। तो देखिए, आज शंकर पवार सर भी एक आदमी के रूप में एक भगवान हो सकता है। आज शंकर भगवान के भक्त लोग सभी लोग आके तांडूर मंडल विकाराबाद जिला तेलंगाना में इतना बड़ा मंदिर 80 फीट का शिव शंकर भगवान का इतना बड़ा विग्रह दिख रहा है। तो देखिए, आज तेलंगाना में बहुत सुंदर मंदिर, बहुत बड़ा मंदिर तांडूर Bhukailas Jyothirlinga Devasthanam। लाखों संख्याओं से भक्त लोग इधर शामिल होते हैं। अब के साल कोरोना महामारी से बहुत लोग सफ़र हुआ है, बहुत परेशानी है, तो भी भगवान के दर्शन के लिए भक्त लोग लाखों संख्या में आके शंकर भगवान का दर्शन लेके जा रहे हैं। तो देखिए, इस तांडूर में इस शंकर भगवान के दर्शन के लिए ऑल ओवर इंडिया में जितना भक्त लोग रहते हैं, स्वामी जी, बंजारा स्वामी और दूसरे दूसरे स्वामी महाराज लोग भी इधर आके दर्शन लेके जा सकते हैं। तो देखिए, इस मंदिर के बाजू में अच्छा झाड़ पेड़ लोकेशन अच्छा रहता है। और इसी तरह से शंकर भगवान के मंदिर के पीछे अच्छा स्विमिंग पूल और बहुत बड़ा बहुत सुंदर लोकेशन। तो देखिए, इतना अच्छा लोकेशन किधर भी दिखता है बोले तो आज तांडूर भू कैलाश में शंकर पवार सर इतना अच्छा मंदिर बंद के अपने के लिए रखा है। इस मंदिर में भगवान के दर्शन के लिए हजारों लाखों भक्त लोग आके इधर पूजा करके दर्शन लेके जाते हैं। तो देखिए, इस मंदिर में ट्रैफिक ज़्यादा नहीं होना बल्कि कुछ गड़बड़ नहीं होना बल्कि पुलिस व्यवस्था, सिक्योरिटी व्यवस्था भी अच्छा है। तो देखिए भक्त लोग पैदल भी आते हैं, टू व्हीलर, फोर व्हीलर और बड़ी व्हीकल, कौन सा भी व्हीकल पे आने दो, लेकिन उन भक्त लोगों को सिक्योरिटी और पुलिस बंदोबस्त से उस व्हीकल को बाहर के बाहर एक दो किलोमीटर दूर एक पार्किंग भी रखते हैं। तो देखिए उस पार्किंग में अपना व्हीकल उधर रखे, उधर से अपन पैदल और चल के जाके भगवान का दर्शन लेना चाहिए। तो देखिए भक्त लोगों, इधर ट्रैफिक ज़्यादा नहीं होना बल्कि टू व्हीलर या थ्री व्हीलर या फोर व्हीलर कौन सा भी व्हीकल रहने दो, हज़ारों व्हीकल्स देखिए इतना अच्छा पूरे ट्रैफिक नहीं ज़्यादा होना बल्कि जिधर के उधर इतना अच्छा रखा हुआ है। तो देखिए इतना अच्छा इंतज़ाम, इतना अच्छा व्यवस्था किधर है बोले तो तांडूर भूकैलास ज्योतिर्लिंग देवस्थान। आज विकाराबाद में इतना अच्छा मंदिर, तेलंगाना में फर्स्ट मंदिर भूकैलास ज्योतिर्लिंग देवस्थान। शंकर भगवान के मंदिर के सामने एक बहुत वैल्यूबल मैसेज भी रहता है और अच्छा अपने को देखने के लिए भी एक अच्छा सुंदर मंदिर बंधा है। तो देखिए इसका एक अच्छा मैसेज क्या है बोले तो आप ही देख सकते हैं। तो अपन ज़िंदगी में एक बार पैदा होते हैं, एक बार मरते हैं। तो देखिए अपन पैदा हुए जब छोटा सा अपना पैदा होने के बाद यदि ऐसा रहते हैं, बाद में थोड़ा बड़ा होने के बाद ऐसा रहते हैं, तो बाद में और थोड़ा बड़ा होने के बाद अपन कुछ भी करके यदि देखिए ऐसा होते हैं बचपन में और थोड़ा बड़ा, उसके बाद और थोड़ा बड़ा, उसके बाद यंग एज में और बड़ा हुए जब यदि ऐसा रहते हैं, तो और थोड़े एज होने के बाद बुढ़ापन में यदि ऐसा होते हैं और बुढ़ापन में लकड़ी रह के ऐसा खड़े रहते हैं और बुढ़ा हो गया तो ऐसा बैठ जाते हैं और बाद में अपन मर गए तो यदि ऐसा रहते हैं। सर्कुलेशन देखिए अपन पैदा हुए एक बार और मरते एक बार, तो देखिए इसका अच्छा मैसेज है। तो जितने दिन रहते हैं उतना दिन अच्छा रहना, सबसे मिलजुल के रहना बोल के इसका एक अच्छा मैसेज भी रहता है तांडूर भूकैलास देवस्थान। तो देखिए शंकर भगवान का मंदिर इतना सुंदर, ऊपर से पानी तो इतना सुंदर मंदिर तांडूर भू कैलाश में देखने के लिए अच्छा है। तो आप भी कभी भी जाके तांडूर भू कैलाश में जाके देख सकते हैं। तो ऐसा ही देखते रहिए 7TV GOR BANJARA। इस भू कैलाश में भवानी माता सेवालाल महाराज का मंदिर भी रहता है। तो इस मंदिर के सामने दो दिन का महायज्ञ कार्यक्रम ब्राह्मण के साथ होता है। तो देखिए इस यज्ञ में घर के आदमी, टेम्पल के चेयरमैन सभी लोग बैठ के पूजा करते हैं। तो देखिए इतना अच्छा बड़ा मंदिर किधर है बोले तो तांडूर में। इसके बाजू में एक बड़ा होमम है। इस होमम में अपना भगवान रामराव महाराज के हाथ से इधर आग लगा के गया। तो वो उस आग कभी भी ज़िंदगी में नहीं जाना बोल के एक पंद्रह साल से कंटिन्यू उस होमम में भी अच्छा आग रहता है। तो देखिए ऑल इंडिया बंजारा सेवा संघ national president Shankar Pawar sir भी इस यज्ञ का पूजा कर रहा है और आरती कर रहा है। तो कितना भी बड़ा आदमी होने दे, लेकिन इधर आके पूजा करते हैं, तो इस पूजा में शामिल होते हैं। तो देखिए शंकर पवार सर एक ही बोलता है, कितना भी आदमी बड़ा होने दे, लेकिन पूजा करना और अपने को जितना पैसा आए उस पैसे में से आधे पैसे, नहीं तो चाराना पैसे, रुपया में से चाराना पैसे भगवान के लिए खर्च करे तो भगवान अपने को अच्छा देता है बोल के अच्छा पूजा करता है। ज्ञान बुद्धि अच्छा अच्छा मैसेज भी देता है भक्त लोगों को। तो देखिए अपन शंकर पवार सर का भी बात सुन के आगे चलना चाहिए। तो इसी तरह से इस मंदिर में नाइट रात में भजन कार्यक्रम, कीर्तन और कल्चरल एक्टिविटीज़ सभी रहता है। और ग्यारह बजे के अंजादा अग्निकुंड, तो इस अग्निकुंड में से भक्त लोग पूरे अंदर से चलते हैं। तो देखिए आज अपन इस अंगार के बाजू में से चले तो बहुत दुख होता, लेकिन इस इतना बड़ा अंगार, इतना अच्छा अंगार, तो इस अंगार में से भी आदमी अंदर से चलते हैं। तो वो आदमी कौन सा आदमी बोले तो भक्त लोग इतना अंगार में से चले तो भी इस भक्त लोगों को कुछ भी नहीं होता। तो इतना भक्ति से, इतना स्वच्छ मन से इस शंकर भगवान के नाम पे से अच्छा भक्त लोग दौड़ते चलते रहते हैं। तो देखिए इसमें से चले तो आदमी को कुछ भी नहीं होता, उसके आ, कुछ भी हेल्थ प्रॉब्लम रहने दो, नहीं तो कुछ भी अच्छा होना बोल के इस अंगार में से, इस अग्निकुंड में से चलते जाते हैं। तो देखिए इस अंगार में से जाने के लिए पहले पूजा पुरस्कार करते हैं। पूजा करने के बाद और ये पूजा देखिए कैसा कर रहे हैं। तो ये पूजा में ऑल इंडिया बंजारा सेवा संघ का national president Shankar Pawar sir है और इधर उनका भाई वासु पवार सर। तो दोनों देखिए राम और लक्ष्मण जैसा है वैसा इन दोनों मिलजुल के रहता है। तो देखिए ऐसा है बोल के तांडूर भू कैलाश में भगवान इतना अच्छा सभी लोगों को दर्शन भी दे रहा है। इस दर्शन देने के लिए इन दोनों भाई इधर कितना अच्छा पूजा कर रहे हैं देखिए। और ब्राह्मण्स भी तो इधर ब्राह्मण पुजारी भी इधर पूजा कर रहे हैं। तो देखिए इधर अंगार, अब देखिए इस अंगार में से आदमी कैसा चलते हैं देखते रहिए। तो अब वासु पवार सर इस मंदिर का मेन आदमी है। तो देखिए कैसा चलता है। देखिए अंगार इस अंगार में से चलते आ रहा है। देखिए उसके साथ भक्त लोग कैसा चल रहा है। तो इतना अंगार, इस अंगार में से इतना अच्छा भक्त लोग, शिव दीक्षा के आदमी और सभी लोग कैसा दौड़ रहे हैं देखिए। तो इतना अच्छा फेस्टिवल, इतना अच्छा शिवरात्रि के दिन करते हैं। आप भी कभी भी जा सकते हैं। ऐसा इस अंगार में से चलते जाता है भक्त लोग। ऐसा चलने से उन लोगों के आशा कुछ भी रहता है भगवान के लिए मांगना, हमारे को कुछ भी नहीं होना, हमारे घर संसार सभी अच्छा रहना बोल के जो उनके मन में जो सोचते हैं, जो भगवान को लिए कुछ मांगते हैं, यदि ऐसा इस अंगार में से चल के मांग लेते हैं। लेकिन इतना अच्छा अंगार, इतना डेंजर अंगार में से भी चले तो आदमी को कुछ भी नहीं होता। तो भगवान का चमत्कार, भगवान का आशीर्वाद ऐसा रहता है। भगवान देने के लिए भी रेडी है, भगवान लेने के लिए भी रेडी है। तो भगवान को जो मानता है उस आदमी को भगवान देता ही रहता है। कुछ भी काल संकट कुछ भी हुआ तो भी उस संकट में से बाहर लेके आते हैं। उसके लिए सभी लोग भक्त लोग भगवान को मानना चाहिए, भगवान को अच्छा प्रणाम करना चाहिए। तो देखते रहिए ऐसा ही इस मंदिर में अब के साल तेलंगाना में जितना पुजारी है, जितना भक्त लोग है, सभी लोग आके इधर भगवान का आशीर्वाद लिए, दर्शन लिए। तो ऐसा ही देखते रहिए 7TV GOR BANJARA। मैं हूँ जादव सीनू नायक। धन्यवाद। जय सेवालाल। ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय।
जय सेवालाल, जय रामराव बाबू, भोगाईला शंकर भगवान महादेव। देखो मार भाइयों, ये शिवरात्रि महापूजा ये तांडोरा में वासु शंकर भगवान भगवान तुमसे आते रहनो जाते रहनो। पावरागढ़ काशी तीर्थ ही जागा घण वेगी छे। आता जागा घण भारी वेगी छे। बम्बई में दिल्ली में आज बाबू आता दौरो આપણે उद्धार करको છે, बापू जिंदा बैठो છે। તમને से कोटि कोटि प्रणाम करूं છું मार भाइयों। जय भवानी, जय सेवालाल, जय रामराव बापू, जगदम्बा माता की जय, सेवालाल भगवान की जय, रामराव बापू भगवान की जय, वो कैलाश भगवान की जय, शंकर भगवान की जय, साधु संतन महाराज की जय, जय भवानी, जय जय सेवालाल, जय जय रामराव बापू।